Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. और आज की जो वीडियो है वो है 25 क्वेश्चंस का सेट। इसमें आपको बिहार से रिलेटेड जीके और Current Affairs के क्वेश्चन आपको मिक्स मिलेंगे, जो कि आने वाले BPSC और CDPO एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए लगाते हैं सेट को। और इसके पहले और भी कई सारे सेट दिए गए हैं, तो जो चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए लगाते हैं इस सेट को। क्वेश्चन है पहला कि बिहार के किस जिले की महिलाओं द्वारा कोरोना महामारी से बचाव तथा जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से हेलो सखी चैन योजना की शुरुआत की गई? आंसर है ऑप्शन बी, मुजफ्फरपुर की महिलाओं के द्वारा। मुजफ्फरपुर की महिलाओं के द्वारा फ़ोन के माध्यम से लॉकडाउन के समय गांव में बाहर से आने वाले जो व्यक्ति होते थे उनकी जानकारी अधिकारियों को उपलब्ध कराती थी और इस योजना का आरंभ ज्योति महिला समाख्या नामक संस्था के द्वारा शुरू किया गया है। बिहार को जीतने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? आंसर है इसका ऑप्शन सी, बख्तियार खिलजी। बिहार का पहला अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था? आंसर है option D, the Bihar Herald. The Bihar Herald जो है ये 1875 में गुरु प्रसाद सेन के द्वारा प्रकाशित किया गया था। मैथिली भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में किस वर्ष सम्मिलित किया गया? आंसर है ऑप्शन सी, 2003 में। बिरानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा मैथिली भाषा को जो है जोड़ा गया। मैथिली के अलावा इसमें और भी डोगरी, बोडो और संथाली भाषा को इसमें शामिल किया गया। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन ई। तो ऑप्शन ई में क्या होता है कि अगर कोई नहीं होता है तो भी आंसर सही है, और एक से अधिक अगर इसमें दिए गए ऑप्शन में सही होता है तो भी इसका आंसर सही होता है, ये ई होता है। तो इसमें जो है आंसर है उपयुक्त में से कोई नहीं। पूछा गया था कि बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है, तो इनमें से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है, सभी कथन सही हैं। कि यह चुनाव बिहार के सत्रहवीं विधानसभा चुनाव थी और इस चुनाव में एनडीए कुल 125 सीटें प्राप्त हुई एनडीए को। और इस चुनाव एक मतलब कि इस चुनाव का एक परिणाम स्वरूप नीतीश कुमार सातवीं बार मुख्यमंत्री बने। यह चुनाव तीन चरणों में संपन्न हुआ। ये चारों के चारों ऑप्शन इसमें सही हैं। 1934 में बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव थे।
आंसर है ऑप्शन बी जयप्रकाश नारायण। भारत के राज्यों में से निम्नतम साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार की दृष्टि से बिहार का स्थान केमा है? आंसर है इसका ऑप्शन ए प्रथम स्थान। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे न्यूनतम पूछा गया था, तो 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम साक्षरता दर में बिहार का जो स्थान रहा वो प्रथम स्थान है, जिसमें कि अगर परसेंटेज पूछा जाए तो 61.8% मात्र था। चंपारण में गांधी जी को आमंत्रण किसने दिया? आंसर है ऑप्शन सी राजकुमार शुक्ल ने। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। आंसर है ऑप्शन ए मलिक अलाउद्दीन जानी को। और ध्यान दीजिएगा कभी-कभी ऑप्शन में सिर्फ मलिक जानी आपको ऑप्शन में देखने को मिलेगा, तो याद रखिएगा मलिक अलाउद्दीन जानी या फिर मलिक जानी को। बिहार के महान स्वतंत्रता सेनानी वीर कुंवर सिंह का संबंध है। आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में वीर कुंवर सिंह ये जगदीशपुर बिहार का नेतृत्व कर रहे थे। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? आंसर है ऑप्शन डी सिद्धो और कानू ने। संथाल विद्रोह जो है 1855 से 56 ईस्वी में हुआ था और इसके बीच हुआ था। इस विद्रोह का नेतृत्व सिद्धो एवं कानू कर रहे थे और इस विद्रोह का जो प्रमुख केंद्र था वो भागलपुर के राजमहल पहाड़ियाँ क्षेत्र से था। किस चित्रकला के अंतर्गत बिहुला विषहरी की दंत कथाओं का चरित्र चित्रण होता है? आंसर है ऑप्शन सी मंजूसा चित्रकला के अंतर्गत। नालंदा विश्वविद्यालय के पुरातात्विक स्थल को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में कब शामिल किया गया? आंसर है ऑप्शन सी 2016 में। पटना संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? आंसर है इसका ऑप्शन बी 1917 ईस्वी में। स्वामी सहजानंद का संबंध था। आंसर है इसका ऑप्शन सी बिहार के किसान आंदोलनों के साथ। बिहार किसान आंदोलन को सही दिशा देने में स्वामी सहजानंद सरस्वती की भूमिका महत्वपूर्ण रही थी। बिहार के सकल राजकीय मूल्यवर्धन में औद्योगिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत योगदान है? आंसर है इसका ऑप्शन बी 20%। कांवर झील पक्षी अभयारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है?
आंसर है ऑप्शन सी, बेगूसराय में। बिहार सरकार द्वारा लड़कियों के भ्रूण हत्या रोकने तथा लिंग भेद को दूर करने के उद्देश्य से निम्न में से किस योजना का प्रारंभ किया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, कन्या सुरक्षा योजना। कन्या सुरक्षा योजना के तहत जो है लड़कियों को जन्म से लेकर स्नातक की पढ़ाई का पूरा खर्चा लगभग पचास हजार रुपये की राशि प्रदान की जाती है और इस योजना से भ्रूण हत्या रोकने तथा लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा मिलेगा। कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? आंसर है ऑप्शन सी, नान्यदेव। और इस वंश का अगर अंतिम शासक पूछा जाएगा तो हरि सिंह देव थे। अजातशत्रु के शासनकाल में बौद्ध संगीति का आयोजन किस नगर में किया गया था? आंसर है ऑप्शन ए, राजगृह में। बिहार में विधान परिषद एवं विधानसभा की क्रमशः कितनी कितनी सीटें हैं? आंसर है ऑप्शन ए, विधान परिषद की 75 सीटें और विधानसभा की 243 सीटें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 21 सितंबर 2020 को बिहार में कौन सी योजना की शुरुआत की गई है? आंसर है ऑप्शन डी, हर गांव ऑप्टिकल फाइबर योजना। इस योजना का उद्देश्य बिहार के सभी 45,945 गांवों को ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट से जोड़ना है। नवंबर 2020 में बिहार के किस झील को रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की एक आर्द्र भूमि के रूप में मान्यता दी गई है? आंसर है ऑप्शन बी, कांवर झील। नवंबर 2020 में बिहार के बेगूसराय जिले में स्थित कांवर झील या फिर कांवर ताल को रामसर भूमि की मान्यता दी गई। राज्य में यह दर्जा प्राप्त करने वाला पहला आर्द्र भूमि स्थल है ये, जिसे कि कांवर झील के नाम से जाना जाता है। बिहार राज्य की सीमा निम्न में से किस राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करती है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश। बिहार की सीमा जो है तीन राज्य पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और झारखंड को स्पर्श करती है। बिहार का न्यूनतम विद्युत उपभोग वाला जिला कौन सा है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, शिवहर। तो ये थे 25 क्वेश्चंस के सेट Bihar GK और Current Affairs से रिलेटेड। तो आपका स्कोर कितना हुआ वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।